हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मेरा नाम है ऋषभ, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसे एक नए प्रोडक्ट के बारे में जो फिलहाल 2021 में लॉन्च होने वाला है और ये जो प्रोडक्ट होगा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। और जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया मैं किसके बारे में बात करने वाला हूँ, तो जी हाँ, इसका नाम है maruti alto, जो एक Next generation model आने वाली है। ये फेसलिफ्ट तो नहीं होगा बट ये काफ़ी न्यू डिज़ाइन के साथ आने वाली है। तो वीडियो चालू करने के पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, मेरा नाम है ऋषभ और मैं बनाता हूं बहुत सारे car and bike related videos. अगर आप कंफ्यूज है कौन सी कार खरीदनी चाहिए या बाइक, आपका बजट जो भी है, मुझे आप कमेंट्स में बताइए। मुझे डीएम भी कर सकते हैं, मेरा जो इंस्टा आईडी है वो यहाँ पे नीचे दिख जाएगा आपको, और जो मेरा ईमेल आईडी है, कुछ क्वेरीज होंगे तो आप वहाँ पे भी मुझे मेल कर सकते हो। चलिए बिना समय बर्बाद किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं maruti alto के बारे में। तो maruti alto का थोड़ी हिस्ट्री जान लेते हैं। 2014 में इसका एक प्रीवियस मॉडल आया था जो अभी भी बरकरार है और काफ़ी ज़्यादा बिक रहा है। maruti alto एक ऐसा प्रोडक्ट है जो लोग बहुत पसंद करते हैं चलाना और बहुत लोगों की फैमिली में पहले से भी है। तो ये 2014 में जो प्रीवियस जनरेशन आया था उसमें उसको एक नया डिज़ाइन दिया गया था और वो अभी भी बिकता है और इसकी जो सेल्स फिगर्स है काफ़ी ज़्यादा हाई है। हर महीने इतनी ज़्यादा बिकती है ये गाड़ी कि maruti alto एक ब्रांड बन चुका है। मारुति का जो सेल्स नेटवर्क है और इनके जो पार्ट्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा चीप होते हैं, जिस वजह से काफ़ी रिलायबल प्रोडक्ट हो जाता है और लोग इसे अफोर्ड कर पाते हैं। इंडिया में ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं जिनका बजट पाँच लाख के ऊपर नहीं होता, जो चाहते हैं एक कम बजट में उनको एक फोर व्हीलर गाड़ी मिल जाए जो छोटे फैमिली के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो। मैं नहीं कहूँगा कि इसमें आप पाँच लोग बैठ सकते हो, बट चार लोग आप आराम से बैठ सकते हो। अगर आपकी हाइट ज़्यादा है अराउंड सिक्स फीट, थोड़ा सा वहाँ पे दिक्कत ज़रूर होगा। बट मैं बात कर रहा हूँ आज Next generation alto के बारे में, जो मेरे हिसाब से इस साल का एक गेम चेंजर प्रोडक्ट हो सकता है। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फिलहाल मार्केट में क्विड है, टियागो है, ऐसे बहुत सारे एंट्री लेवल हैचबैक्स है जो लोग आजकल उनकी तरफ ज़्यादा मुड़ रहे हैं। तो मारुति ने इसी चीज़ को ध्यान रखा है, क्योंकि आजकल लोगों को सिर्फ एक सिंपलिस्टिक डिज़ाइन नहीं चाहिए होता, उनको थोड़ा एक मॉडर्न टचेस चाहिए होते हैं, थोड़ा एसयूवी वाला फील तो ज़रूर चाहिए होता है। इसी को मद्देनजर रखते हुए 2018 में ऑटो एक्सपो में उन्होंने एक फ्यूचर एस करके एक प्रोडक्ट दिखाया था, जो हमने सोचा वो अल्टो होगी, बट I don't know वो सेम प्रोडक्ट इन लोग कंटिन्यू करने वाले हैं कि नहीं। बट फिलहाल इंडिया मार्केट में बहुत सारे लोगों ने स्पाई शॉट्स भेजे हैं, बहुत सारे इंटरनेट पर स्पाई शॉट्स अवेलेबल है, जो नई अल्टो आने वाली है उसकी टेस्टिंग हो रही है। बट एक चीज़ मैं बता दूं, जो नई अल्टो आएगी उसमें बहुत सारे ऐसे फीचर्स आएंगे जो आपको ज़रूर सोच में डाल सकते हैं। लाइक स्टैंडर्ड फीचर्स तो होने वाले हैं, लाइक ड्यूअल एयरबैग्स मिलेगा, ABS plus EBD, ISOFIX, child seats मिल जाएंगे, फिर आपको।
सीट बेल्ट रिमाइंडर देखने को मिल सकता है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स होंगे जो ऑलरेडी स्टैंडर्ड होंगे, बट आपको इसके टॉप एंड मॉडल में इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा, टच स्क्रीन एक बड़ा सा देखने को मिल जाएगा जो एस्प्रेसो में भी आता है, बट उसमें आपको एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले जैसे फीचर्स भी देखने को मिल जाएंगे। जो पहले की ऑल्टो आती थी, जो अल्टो के टेन, वो वन लीटर का इंजन आता था, वो अभी डिसकंटिन्यू हो चुका है फॉर सम रीजंस। अभी एस्प्रेसो में वो इंजन आता है, बट मेरे को वो इंजन बहुत का, काफ़ी पसंद था, क्योंकि जो अल्टो का बिल्ड क्वालिटी तो मैं नहीं बोलूँगा इतनी कुछ खास थी, बट जो इंजन के साथ में जो अल्टो का वेट था वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे देता था और माइलेज भी आपको उन्नीस बीस का फ़र्क आता था 800 और वन लीटर वाले इंजन में। वन लीटर इंजन ऑब्वियसली थोड़ा पावरफुल था, 800 थोड़ा अंडर पावर्ड मुझे लगता है, but for two people it's good enough. जो अभी की अल्टो आती है अभी भी काफ़ी ज़्यादा बिकती है, उसमें 800 सीसी का ही इंजन आता है और जो वन लीटर का इंजन है वो एस्प्रेसो और आपको वैगनर में देखने को मिल जाएगा। जो नई अल्टो आएगी वो एक हार्टेक प्लेटफॉर्म पे ही बनेगी जिसपे एस्प्रेसो और वैगनर ही बिल्ड है, बट इसमें बहुत सारे ऐसे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे। लाइक एक्सपेक्टेड है कि उसमें एक हायर स्टैंड देखने को मिल जाएगा, अपराइट बैठोगे, बॉनेट थोड़ा सा एसयूवी वाला फील जरूर दे देगा, व्हील आर्चेस देखने को मिल जाएगा, अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाएगा और साथ ही में ग्राउंड क्लियरेंस में भी काफ़ी ज़्यादा मुनाफा हो सकता है, थोड़ा बड़ा ग्राउंड क्लियरेंस जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये एक ऐसी गाड़ी है जो सिर्फ इंडिया में बिकती है, बट इंडिया में सिर्फ इसे सिटी में लोग नहीं खरीदते, इसे गांव खेड़ों में भी काफ़ी ज़्यादा ये बिकती है। लोग इसे खेतों में चलाते हुए मैंने देखा है, लोग इसे ऑफ रोड भी लेके जाते हैं जो कि ऑफ रोड के लिए बनी नहीं है, but still I will say this car going to game changer. इस साल का एक बहुत बड़ा लॉन्च हो सकता है। इसका जो लॉन्च होगा अराउंड जून टू जुलाई के बाद में होगा। कंपनी ने क्लियरिफाई नहीं किया है कि वो कब लॉन्च करने वाले हैं, पर ये श्योर है 2021 में आपको ज़रूर मिल जाएगा। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसका डायरेक्ट कंपटीशन क्विड होगा, क्योंकि फिलहाल क्विड एक काफ़ी हॉट सेलिंग प्रोडक्ट रहा है क्विड के लिए, रेनो के लिए स्पेशली। रेनो इस रेनो की जो कंपनी है फिलहाल बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है क्विड पे, क्योंकि ये एक एंट्री लेवल hatchback है, दिखने में काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लगती है, मैं कहूँगा थोड़ी स्टाइलिश भी है, बट वहाँ पे उसके लिए जो कंपटीशन अल्टो लेके आने वाली है मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा तगड़ा प्रोडक्ट हो सकता है। अगर आप चाह रहे हैं कि आप चाह रहे थे इस साल खरीदना अल्टो और आपको कोई दूसरी ब्रांड की गाड़ी नहीं खरीदनी है, थोड़ा सा रुक जाइए मैं बोलूँगा, क्योंकि इसमें जो फीचर्स आएंगे आपको ज़रूर बढ़िया लगेगा। इसका जो डिज़ाइन होगा थोड़ा स्टाइलिश ज़रूर होगा, थोड़ा क्रॉस ओवरिश होगा। तो I think this is going to be a really exciting product for this year. और इसी के साथ मैं आपको एक और चीज़ कहना चाहूँगा, जो अभी मार्केट में अल्टो आती है वो मैं नहीं कहूँगा कि पांच लोग उसमें आराम से बैठ सकते हैं, क्योंकि उसमें नी रूम और हेड रूम है। For a taller people it's very less, बहुत कम नी रूम और हेड रूम हो जाता है। पांच लोग भी बैठेगा तो काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाएगा। अगर आपकी डेली ड्राइविंग जो है वो दिन में फोर्टी टू फिफ्टी किलोमीटर्स के अंडर है, then it makes good choice.
बट वहाँ पे I don't think so Alto अभी जो नहीं आएगी उसमें मारुति उसमें थोड़ा स्पेस बढ़ा देना चाहिए, लाइक थोड़ा सा रूमियर हो जाए, थोड़ा बैठने में कंफर्टेबल हो। पहले वाली अल्टो इतनी कंफर्टेबल मैं नहीं कहूँगा क्योंकि मेरी हाइट जो है 5.7 inch for me it's good enough, but for taller people तो वहाँ पे मैं चाहता हूँ मारुति एक ऐसा प्रोडक्ट नया लेके आया अल्टो जो थोड़ा स्पेशियस हो अंदर से, थोड़ा प्रीमियम जो बिल्ड क्वालिटी होगी उस पर थोड़ा ज़रूर मारुति काम करे, क्योंकि मारुति जी की जो गाड़ियाँ होती है वो सेफ्टी वाइज इतनी कुछ खास नहीं होती। अपार्ट फ्रॉम द ब्रेजा जो उसको जी एन कैप में 4 स्टार रेटिंग तो ज़रूर मिली थी, वो एक अच्छा खासा प्रोडक्ट ज़रूर है, बट उसके जो दूसरे हैचबैक्स है लाइक बलेनो हो गया सुजुकी का, एंड ये अल्टो जो अभी आती है एस्प्रेसो ने देखा आपने 0 स्टार रेटिंग है। लाइक अगर आपके दिमाग में वो अगर आप वो देखोगे तो 0 स्टार रेटिंग के साथ आप, आप नहीं चाहोगे कि एक ऐसी गाड़ी खरीदना जिसमें आपकी सेफ्टी का कुछ ध्यान ही ना हो। जो नए नॉर्म्स आने वाले हैं उसमें कहा जा रहा है कि अल्टो का मैं आपको स्टैंडर्ड में ही आपको बेस वेरिएंट में ड्यूअल एयरबैग्स देखने को मिल जाएगा। अभी आपको ऑप्शनल वेरिएंट में ड्यूअल एयरबैग्स मिलते थे, बट इसमें आपको स्टैंडर्ड दे दिया जाएगा, which is good thing. Seat belt reminder and some other thing like safety features जरूर इसमें आने चाहिए। और मैं चाहता हूँ इसका बिल्ड क्वालिटी पहले से थोड़ा बेहतर हो। मारुति एक ऐसी कंपनी है जो बिल्ड क्वालिटी के लिए कभी भी नहीं जानी जाती, बट आई थिंक ये टाइम आ गया है अभी लोगों को बहुत ज़्यादा बिल्ड के ऊपर लोग फोकस करने लगे। लाइक जो टियागो टिगोर आती है 4 स्टार रेटिंग के साथ आती है, ये सेगमेंट में कोई ऐसी गाड़ी नहीं है जो 4 स्टार रेटिंग आपको देती है। सो, मेरा एक यही डाउन साइड है कि मारुति को जो बिल्ड क्वालिटी थोड़ा ज़रूर इंप्रूव होना चाहिए। अराउंड 3 स्टार तो इसको मिलना ही चाहिए। इग्निस को 3 स्टार आता है, I know that, but 3 star is not that कि आप उसके साथ जा सको। 5 लाख में आप क्या ही एक्सपेक्ट करोगे, ये भी तो बात आ जाती है। 5 लाख में आपको क्या चाहिए, लाइक क्विड आती है वो भी इतनी कुछ खास बिल्ड वाइज इतनी कुछ खास नहीं है, बट अल्टो एक काफ़ी ज़्यादा रिलायबल प्रोडक्ट रहा है, इंडियन मार्केट में काफ़ी सालों से बिकती है ये, लोग इसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। अगर आप चाह रहे हो एक ऐसी गाड़ी लेना जो माइलेज दे, अल्टो काफ़ी अच्छा माइलेज दे देती है, सिटी में 18 टू 19 के बीच में मिल जाता है। मैंने खुद देखा है बहुत लोगों को इतने सारे माइलेज मिले हैं, हाईवे पे तो इंक्रीज ज़रूर होगा ही। तो मैं कहूँगा इस साल रुक जाइए, नए अल्टो के लिए ज़रूर वेट कीजिए। एंड अगर आप चाह रहे हो दूसरा प्रोडक्ट लेना, apart from Alto there are other options also available. Like जो टियागो आती है मेरे हिसाब से मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, वो गाड़ी का जो बेस वेरिएंट है 5 लाख के आसपास में आता है, वहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं। लाइक बेसिक फीचर्स आपको सारे मिल ही जाते हैं, एसी हो गया, A B D, A B S plus E B D हो गया, पावर स्टीयरिंग हो गया, पावर विंडोज फ्रंट में शायद से उसमें मिलते हैं, I don't know that, but safety wise is the really good product. But अगर आप चाह रहे हो अल्टो ही लेना तो किस बात के लिए रुकिए, एक साल ज़रा रुक जाइए, ये साल के एंड तक या मिडवे में आपको ये गाड़ी लॉन्च होने को मिल जाएगी, तब हम इस गाड़ी को चला के देखेंगे, आपको एक बता सकते हैं कि गाड़ी कैसे होने वाली है। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करते हैं। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन हो but car and bike related products, नीचे मेरा Instagram Id दिया गया है, वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हो। नीचे कमेंट बॉक्स में भी आप अपना कमेंट छोड़ सकते हो, मैं उनका जवाब जरूर दूंगा। यहाँ तक वीडियो देखा है तो सब्सक्राइब कर दो यार मेरे चैनल को, जिस वजह से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगी और मैं आगे बहुत सारे ऐसे वीडियोस बना सकता हूँ। लाइक भी कीजिए मेरे वीडियो को, एंड धन्यवाद यहाँ तक मेरा वीडियो देखने के लिए। अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो, अगर आप चाहते हैं मेरे साथ कोलैबोरेशन करना, तो मेरा एक Email Id नीचे दिया गया है rishabhswork@gmail.com। वहाँ पे आप अपने क्वेरीज मुझे छोड़ सकते हो, मैं ज़रूर आपके मेल्स पढ़ूंगा। यहीं पे आज का वीडियो समाप्त करते हैं, मिलेंगे एक और नए वीडियो के साथ। बहुत ही बहुत ही जल्द आपके लिए एक और नया वीडियो लेके आऊँगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको नेक्स्ट वीडियो कौन सा देखना है, मैं उस पर ज़रूर ट्राई करूँगा एक वीडियो लेके आने के लिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, बाय।